हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का Infolap में स्वागत है। काफ़ी सारे व्यूवर्स की एक कॉमन क्वेरी रहती है कि lok adalat कब लगेगी, कहाँ लगेगी और जो पेंडिंग challans है व्हीकल के उनका भुगतान कैसे होगा। तो आज की वीडियो में हम यही सारी बातें डिस्कस करेंगे। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि the date has finally come. Lok adalat जो है वो फोर्टीन मई 2022 सैटरडे को लगने वाली है। इसका जो टाइमिंग है वो सुबह 10 बजे से लेके साढ़े तीन बजे रहने वाला है। आप सभी 14 मई 2022 को अपने व्हीकल की आरसी, चालान की फ़ोटोकॉपी, इंश्योरेंस, ड्राइविंग लाइसेंस लेके और साथ में इन सभी डॉक्यूमेंट्स का एक सेट फ़ोटोकॉपी लेके अपने नियर बाय डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जा सकते हैं अपने व्हीकल के पेंडिंग चालान के भुगतान के लिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप सब चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें जिससे कि हमारी सारी लेटेस्ट अपडेट्स और वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। national lok adalat का मतलब इसको नेशनल लेवल पे ऑर्गेनाइज़ किया जा रहा है फोर्टीन मई 2022 को। सो आप जिस भी स्टेट में रहते हैं लाइक दिल्ली, चंडीगढ़, हिमाचल, वहाँ के नियर बाय डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में पता करके आप अपने व्हीकल के पेंडिंग चालान का भुगतान कर सकते हैं। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली के सभी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस में lok adalat का आयोजन किया जाएगा, जिसमें कि आपकी तीस हज़ारी कोर्ट हो गया, रोहिणी कोर्ट हो गया, करकरडूमा कोर्ट हो गया, साकेत कोर्ट हो गया, द्वारका कोर्ट हो गया, पटियाला हाउस हो गया, रॉज एवेन्यू हो गया। तो इन सभी कोर्ट्स के अंदर lok adalat का आयोजन किया जाएगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मेरी आप सब नोट करना, आपके व्हीकल के पेंडिंग चालान के अलावा यदि आपका कोई इलेक्ट्रिसिटी बिल है, वाटर बिल है या फिर कोई पेनल्टी अमाउंट है, उसको आप lok adalat में सेटल कर सकते हैं या फिर उसकी पेनल्टी अमाउंट को पे ऑफ कर सकते हैं। Lok adalat में आप अपने प्राइवेट व्हीकल के चालान के भुगतान के साथ यदि आपका कोई कमर्शियल व्हीकल है तो उसका भी चालान आप lok adalat में भर सकते हैं। अब एक छोटा सा सजेशन आप सभी के लिए, यदि आप lok adalat जाने का प्लान कर रहे हैं 14 मई 2022 को, तो मेरा आप सभी को यही सजेशन है कि कोर्ट एकदम टाइम से पहुंच जाएं सुबह 9 बजे, क्योंकि अक्सर ऐसा देखा गया lok adalat के अंदर काफ़ी भीड़ रहती है। चालान अपनी जगह पे है बट सबसे ऊपर है आपकी हेल्थ और सेफ्टी। तो जब कभी भी आप lok adalat जाएं तो वहाँ पर मास्क का यूज़ ज़रूर करें और एक डिस्टेंस ज़रूर मेंटेन करके रखें। इस यूज़फुल इन्फॉर्मेशन को शेयर करें among your friends and family member, जिससे कि होने वाली lok adalat का ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता लग सके। Friends, I hope you like this video, so like button को प्रेस करें एंड चैनल पे आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें for all latest updates and videos. Thanks for watching Infolap.